है बिसमाई रहों रही एक उर्म्हीम कम मालेक przॉन द्रणा करेंट्ही एक। तो आइए सबसे पीहले मैं आप को बताए है कि एक ऐगी स्टेशिक्राइन में propulsion क्रते हैं तो estimation के हमारे पास two different styles होते हैं एक को हम point estimation कहते हैं को हम interval estimations कहते हैं तो जब हम population parameter की unknown value को estimate करने जाते हैं और उसके लिए हम एक interval estimate बनाते हैं तो interval estimate आप जब भी बनाएंगे तो आपको इस estimate के साथ अपनी confidence की डिगरी attach करनी पड़ेगी एक specified probability अटेच करनी पड़ेगी certified probability आपने attach करनी है तो जब आप एक probability के साथ जब link करेंगे मुंसलिक कर देंगे अपने confidence की तो उसको पिर हम confidence interval के नाम से जानते हैं यहां पे हम आपको एक और बात बताते हैं कि जब हम point estimate की थूँ estimation करते हैं वहां पे कोई जुरूरत नहीं बढ़ती कि आप उसके साथ अपनी confidence की degree attach करें confidence की डिगरी आप तब ही attach करते हैं जब आप interval में जो है अपने estimate शो करते हैं ठीक है इस तरह हम मार्केट से different product लेने जाते हैं तो हम उससे पूंचते हैं कि यह product है यह इसकी क्या guarantee है कि यह two to five यह वर्क आउट करेगा तो definitely वह फिर अपनी एक confidence की डिगरी आप से बताते हैं कि 90% chances हैं कि आपका जो यह mobile है within two to five यह यह अच्छा वर्क आउट करेगा इसका battery जो है वह कोई problem आपको नहीं देगा ठीक है है अच्छा आव जब confidence interval construct करते हैं तो हमारे पास यह इसका General expression होता है ठीक है यह जो theta यह हमारे पास parameter होता है ठीक है हम different conditions में different parameter को जो है ह двух estimate करते हैं हम population mean के लिए confidence interval बना सकते हैं difference between population mean के लिए बनाते है proportion के लिए बनाते है difference between portion के के लिए बनाते हैं वेरियंस के लिए बनाते हैं वेरियंस की रेश्यों के लिए बनाते हैं पापुलेशन के लिए बनाते हैं पापुलेशन के लिए बनाते हैं रिग्रेशन में आपके जो पैरामीटर्स होते हैं वो डिफरंट्स होते हैं आप बीटा के लिए बनाते हैं एलफा जो होता है यह आपके confidence की probability होती है ठीक है आपकी जो है वो क्या होती है probability किसी होती है degree of belief होती है कि आप कितने percent confident है जो आपकी population parameter की value है वो इस interval के जो है वो in between lie करेगी ठीक है अच्छा यहां पर question जहन में आता है कि जब हम population parameter के लिए confidence interval construct करते हैं तो हम ज्यादा तर जो है वो one minus alpha की value के लेते है 95% लेते हैं ठीक है तो अगर इसको हम interpret करना चाहें तो यह बात है कि हम 95% confident है कि हमारी population parameter की value है वो इसके in between जो है वो लाए करेगी और इसके बरक्स हमारे प हाकता है हम sample की basis पर जो है audition बना रहे हैं तो चूंकि sample की basis पर बनाएगे results आपको जो है वो mislead कर सकते हैं तो 5% chances ऐसे भी हैं कि हमने जो interval दिया है population parameter की values में ना आए गलती तो इनसान से हो सकती है तो status में जो गलती definitely आपसे होगी तो अगर आप 95% confidence interval को अगर आप अच्छे कैसे interpret करेंगे अलफास का चुनाओ आपने कैसे करना है इसको आप 30 अलफास में कैसे बयान कर सकते हैं चलिए आपको बताते हैं कि if we take 100 random samples from the same population with same sample size अगर हम 100 samples लेने randomly same population से और same size के साथ तो 95 samples उसमें ऐसे होंगे will must contain the true value of population parameter यानि 95 random samples आपने जो लिए हैं उससे interval estimate आपने बनाए हैं तो 95 samples पे मबनी interval estimate ऐसे होंगे जिन में population parameter की value आ रही होगी और अपको पस 5 random samples से बने अव इंटरवल estimate ऐसे होंगे जिन में population parameter की value नहीं आ रही होगी यह इस ही एक बड़ी बहतरीन बड़ी comprehensive और जामे किसम की क्या है definitions है अच्छा यहां पे confusion आती है कि हम जब भी population parameter के लिए किसी भी जब हम parameter के लिए confidence interval construct करने जाते हैं तो वहां पे हम 95% confidence interval क्यों बनाते हैं वन मेनस एलफा जिसको हम confidence level भी कहते हैं confidence option भी कहते हैं probability of confidence भी कहते हैं degree of belief भी कहते हैं ठीक है तो आपके पस जनल 95% confidence interval जो है वो इसकी राज क्या है इसकी पीछ आटो बाइग्राफी क्या है कहानी क्या है रुदात क्या है चले आपके साथ share करते हैं जैसा कि आपको पता है कि normal distribution को statistics में क्या थैसित हासल है इसको हम backbone of statistics भी कहते है mother of all the distributions भी कहते हैं stone corner of statistics भी कहते हैं यह नहीं असान अलफाज में है कि हम statistics में normal distribution को पूछते हैं यह हमारे पास इससे ideal condition इससे बहतरीन condition जो है वो आपके पास statistics में नहीं हो सकती तो स्टेटिस नार्मल distribution में हम जब जिबीशे विनेक्वैलिटी के तुछ है जब हम interval find करते हैं तो उसमे 95% observation जो है वो म्यू प्लस इन बीट्वीन आ रही होती है वो सबसे ideal condition होती है बहतरीन किसम की conditions होती है तो इसलिए हम 95% confidence interval जो है वो बनाना चाहते हैं हर population parameter को estimate करने के लिए तो यह इसके बीचे एक राज है यह इसके एक philosophy है ठीक है तो दियर्स मुझे अमीद है कि यह confidence interval के जो है इसकी definitions है इसमें जो चोटे जो है वो पार्टस हैं वो आपको clear हो गया होंगे इन्शाला नेक्स वीडियो में आपके हमरा हम दुबारा हाज़र होंगे अपनी दौाओं में आद रखेगा Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuhu